नमस्कार आज फेस टू फेस में हमारे साथ एक बिसिष्ट मेहमान उपस्थित हैं पदम्श्री बालेंदु प्रकास वैद्दि बालेंदु प्रकास जी इस राज जी के बहुत ही जाने माने चेहरे हैं और 42 साल का उनका आयूरुबेद के छेत्र में सेवा करने का एक बड़ा अनुभव है और बहुत सारी ऐसी बिमारिया जिनका इलाज एलोपैथी में नहीं है उन्होंने आयूरुबेद में करके दिखाय प्राश्टी एस्तर पे उसको प्रचारित किया है लोगपृरी बनाया है और आयूरुवेद पे लाखों लोगों का बिस्वास पुना स्थापित किया है आज हमारे साथ हैसे ही बालेंद प्रकाश वैदी जी है इन से जानेंगे कि आयूरुवेद जो आज ने सिर्फ भारत बल्कि पूरे दुनिया के आकरवण का केंदर बना है, लोगों का विश्वास इस पे बढ़ा है और उसमें रोजगार के साथ साथ स्वास्त की बड़ी संभावना एं पूरी दुनिया देख रही है तमाम तरह के रिशर्च चल रहे हैं, तमाम तरह के संस्थान चल रहे हैं, क्या है इसका भविश, कितनी कारगर है आयरुवेद की ये पैथी, इन सारे विश्यों पे विश्तार से बात करने के लिए चलते हैं बैद्य बालेन प्रकाजी के पास, आपका बहुत-बहुत जहां पे चरक, पतंजली जैसे महान आयरुवेद के चिकितसक हुए कह सकते हैं, तो ऐसे भारत की तरफ पूरी दुनिया बड़ी उम्मीद से देख रही है, और आपने जैसा की बताया, बैली साल, आपका बड़ा अनुभाव होता है बैली साल, एक दो पिडिया निकल जात हैं और दुनिया की जो अपे अच्छा है उसे पूरा करने में भारत कितना सफल सावित होगा जी में ये मेरा स्वभाग ये है कि मैं एक वेद के कर में निक जरब लिया और भी एसी की पड़ाई करने के बाद आयरवेद के ग्यान से जड़ू को अगरम देखते हैं तो आयरवेद के और एक औशधी शास्तर दिए हैं आयरवेद एक जीवन जी नहीं के लाएं तो रहा है उतना दोबे रहना कैसी है और उसमें वहवार की भी बाते भुशा जाएं कि हमारा भी एवियर कैसे होना जी तो एक समग्र परस्नेल्टी रेवलमेंट आयरवेद के द्वारा आदी की बुसाएं और आयरवेद का जो एक सिड़ान थैं स्वस्ता से स्वास्राइब आप तो जैसा कि मैंने बताया पतंजली योग सूत्र की बात करें या चरक संहिता की बात करें तमाम जो हमारे देश में इस तरह के साहिते जो प्राचीन साहित है जिसमें इस पैठी के बारे में बहुत बिश्थार से लिखा गया है और इस पे रिसेर्च करके आधुनिक भारत के कई सारे जो जागरूक लोग हैं उन्होंने तमाम पेटेंट भी हासिल किये हैं और साथ यही कारण है कि पूरी दुनिया का विश्वास आयुरुवेट की पैथी पे बढ़ा भी है इन 42 सालों में अगर आपके अनुभ़ों की बात करें तो इसके बारे में बताईए कि कितना ग्यान है किस तरह का ग्यान है और उस पे अगर सोध की संभावना की बात करें तो कितना भी और सोध होना चाहिए हाँ आपने जो आखरी बात बोली शौत की तो आईरवेद हमारा हजारों साल पुराना लिख्यान ने जब लिखा गया था तो उस बार पे लिखा गया थे कुछ समय की हमारी आशक्ता क्या थी और हमारे पास सुझधाएं क्या मंजून थी उसी हिसाब से सारी चीजे में पर द अगर बात करें एलोपैथी की तो एलोपैथी में सरजरी एक बहुत बड़ा छेत्र है जो तमाम बीमारियों के इलाज का एक बड़ा साधन होता है और ततकालिक जो राहत है वो देता है लेकिन उसके जो साइड इफेक्ट्स हैं साइड उन साइड इफेक्ट्स की वजह से पूरी दुनिया वा आयुरुवेद की तरफ हा रहे है जो माना जाता है कि जिसका इलाज जिसकी चिकित्सा कोई साइड इफेक्ट्स नहीं पैदा करकी लेकिन जो सरजरी का बिकल्प है आज भी आयुरुवेद अपने कोई सलायक नहीं बना सका कि सरजरी का कोई बिकल्प सके तो इसको आपकी सुरूप में देखते हैं और उसकी वास्तविक्ता क्या है अगर हम अलोपेदिक बनाम आयुरुवेद की बात करेंगे तो कुछ नहीं हो वह करना ही बेमानी है 1935 में महातुमा गांदिनी ने एक आर्टिकल लिखा था उनकी एक सोच थी क्योंकि वह कु बात करें जो कि हमारे देश की जन्धा की चिकिस्ता की अवश्कता को ने करें तो यह उनकी सोच दी और है यहीं सोच करें बी- identifier में से जो मेरी इवियम्टै जो सरकार सिमा रहे हैं तो अगर तुरा थुझामोबाइलक कीYeah Emal कर दो समय के साथ बिले कि तुर नहीं करना विकार है वो समय के साथ मेले की सरे विकास हुआ तो चीष्टा शास्त्र एक है उसमें और बना मैं रो पेदि द्योना चाहिए और ऑफेजरी के दिवारा जिकी साहिए अज जब किसी को इंफेक्षण होता है तो तो रूने में आज एक बीमारी है पैंकि पारागंदक के आज बारा आज बीमारी को बिल्कुल ठीक करती है तो अगर वह नी होगा तो डाइग्नोजी नी होगा आकस्मिक चिकिस्ता नहीं होगी परंटु जब हम आईरवेज के सिद्दानों को मिलाएंगे तो दोनों पूरग हो जाएंगे मॉडर्ण मैडिसिन एंड आयरवेदिक टेडिशन मैडिसिन एंड टेक्नलोजी इन दोनों को मिलाके ही अगरण करेंगे तो आयरवेद का और एलोपेथी का जो विज्ञान का सिकाल दुनिया दर होना चाहिए वो होगा वे जी आयरवेद का जैसा आपने बताया कि सिर्फ चिकित्सा पद्धती ही नहीं बलकि एक जीवन पद्धती भी है और साइद इसका सर्वांगेर रूप से देखे तो आपके जीवन पद्धती को ठीक करने का एक बहतर ये माध्यम है आयरवेद और उसी वजह से उसी के च वे जो प्राचीज कित्सा के जनक कहे जाते प्रतंजली उनका प्रतंजली योग सूत्र है तो उसमें योग सब्ड़क भी आता है तो योग और आयुरवेद एक दूसरे से किस तरह से जुड़े हुए है और जबकि पुरी दुनिया आज सररकार के प्रयास से पूरी दुनि है वो किस तरह का है देखे भारत एक आध्यात्म देश रहा है योग एक शदीर का दोश है वो आईरवेट के द्वारा है और जो मारा मांसिक दोश है मांसिक जो हमारी स्वास्त है उसके लिए योग का बड़न है और योग का अश्टांग योग है और उसका उदेश है मुख् यह भोग युक्त योग है तो उनकी गुरु वाक्य में लिखाए कि स्वास्त को ध्यान में रखते हुए लोग की जाशी में बंद देश सेवा करना सबसे बड़ा करनी होग है बिलकुल आप ठीक कह रहे हैं योग जो है प्राडो को एक नया आयाम देता आया है और प्राडो को जब नया आयाम मिलता है तो आप बहुत एक जगत से अध्यात्म की ओर बढ़ते हैं और अध्यात्मा आपकी आत्मा को एक नय अस्थान पे ले जाती है खर या अध्यात्म की एक आयरवेज जब हम पढ़ते हैं तब उसमें आयरवेज दर्शन करके एक चैप्टर आता है पदार्थवी ग्यान उसमें प्रमान आता है कि प्रमान मतलब फैक्ट्स क्या है तो उसमें चार तरह के प्रमान है प्रिजक्ष प्रमान जो सामने दिख रहा है एक अनुमान है ज चारवाग रिशीक है जो उन्होंने कर एक महाना है प्रमाण प्रितेक्ष प्रमाण एविदेंस तो एक बहुत पहले पिक्चर आई थी विद्या बालन की जिसमें वो बोती है entertainment entertainment and entertainment तो मैं अपनी चीकित सामे कर एक ही शब्द बोलता हूँ evidence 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 मैं एक वैद दूँ ब्याली सेल का तजरूबा है पद्ध भी मिले हूँ है पुरी दुनिया गुमा हुआ हूँ परन्तु मैं आईरवेद का स्पोक्सपरसन नहीं हूँ मैं के वल यही बोलूँगा कि जो मेरे को अनुभाव अपने पिताशीरी से मिला और जो मैंने उस जीवन में रिले रेस में मैंने जोड़ा मैं उसके बारे में बोलता हूँ कि आईरवेद के इस चिकिस्था सूथ के द्वारा मैंने अपनी जिंदगी में कुछ प्रमानिक चिकिस्था पैदा की हैं जिसमें सबसे पहले आता है एक्क्यूट प्रो मायलोस्टेटिक लिक्यूमिया जिसको मैंने ऑल इन्याइस रूट में ट्राइल किया बारसरगार के सोजनने से और जिसके लिए मुझे पदम स्थिमिला उन्निस सो निन्याड में में और उसका यू बिमारी होती है क्राइनाइटिस पुराना जुखाम ठीकी नहीं होता तो हमने देखा कि 18 जड़ी बूटी और भसमों से बनीवी जो दवा है वो पहले अपने क्लिनिक में फिर ट्रायल कराके देखा कि ये जो आज की एरोपेटिक दवा है जो दुनिया में प्रिसलित है उस से तीन साल में बने हुई दवा करती है अभी मेरा शोद पत्र अमरीका से छपा है पहन के ट्राइटिस का और उसमें हमने दिखाया है कि आयरवेदिक दवा लेने के बाद कम से कम 90% उस मरीजों को मुस्तकिल फायदा होता है पांची बिमारी है न्यूट्रिशन एनीमिया ज इतना आयरण का एब्सॉर्व होना तो एक और दी है क्लासिकल सूशेकर और सी तबलादी जिसको हमने स्टेंडाइज किया और थोड़ा सा परिश्कित किया तो वह हमने पाया कि आयरण एनीमिया को आयरण से बहतर करती है तो यह पांच ऐसे प्रोटोकॉल है जो मैंने अप प्रतु आयरवेद को विज्ञान के साथ जोड़के प्रमानिक तोरपी देना है बाबाजी की तरह और दिवारों पर लिखके और विज्यापन देखे जो आयरवेद है वो आयरवेद को नुक्सानी करता है कोई फायदा नहीं करता हूँ ठीक बात करें डॉक्साब मैं बताना चाहूँगा कि जो आयरवेद है बेद का हिस्सा है और बेद भारती संस्कृति का महा समन्दर मना जाता है जिसमें इस देश का एसारा जो इतिषास है हो समाया हुआ है ने केवल संस्कृतियों का बल्की मानोता का इतिषास भी उस समा बात करते हैं थोड़ा उत्राखंड की उत्तराखंड जिसको देश में जड़ी बूटी प्रदेश के तौर पे अपना एक पहचान हासिल है और पहले जब यह उत्तरप्रदेश का हिस्सा था तब भी यह जो गड़वाल का छेत्र है कुमाओ का छेत्र है अपनी जड़ी जड़ी बूटी के छेत्र में इसको और प्रमोट किया जाए ना केवल देश में बलकी बीदेशों में भी तो तमाम संस्थाए भी जीला भेशत संग बना और बाद में जड़ी बूटी उत्पादन होता था उसको बन विकाश निगम के माध्यम से भी मार्केट में और जो इसके जरूरत मंद है उन तक पहुचाने की बेश्था की गई उसके बाद की सरकारों ने जड़ी बूटी सोट संस्थान भी बनाया सगंद पादपकेंदर भी बनाया ऐसी तमाम संस्थाय बनाई जो इस राजी की जो सबसे ज़्यादा संभावना सील चेत्र है जड़ी प्रियास था वो किस अस्तर पर पहुचा है कितना संतुस्ष्टी आप महसूस करते हैं उनके प्रियास से देखे पूरा हिमालेई छेत्र नेपाल जम्मू कश्मीर हिमाचल और उत्राखन ये जड़ी-बूटी बहुल प्र बहुली किस्तिति है तो उत्राखन भी उसी का हिस तो उत्राखन जब राज्य बना तो उत्राखन का जड़ी-बूटी यहां का पैट्रॉल समझी है इसमें विशद संभावना है परंतु यहां की जो सरकार थी या पहले भी थी उसमें कहीं उल्जन हो गई है वो केवल सरकार का काम नहीं है सरकार को समाज को और जो स्टेक हो क्यों लगाएगा तो उसके उपर जो बैठक होनी चाहिए थी जैसे और सबसे बड़ा स्टेक है जड़ी-बूटी का वह आयरवेध का आदमी है परंतु आज क्या हो गया है कभी को रिसर्चर बोलता है कि नहीं जड़ी-बूटी उसकी नहीं है वन विभाग अपना स्टेक करता है उद्यान विभाग उसका स्टेक करता है तो उसमें इतनी सारी उल्जान हो गई है कि जड़ी-बूटी का जो समगरे विकास होना चाहिए था जो उसका फायदा होना चाहिए था वह इस राज्य को अभी तक नहीं मिल पाया है ठीक बात है कि मेडिसनल प्लान बोर्ड बन गया जड़ी-बूटी-शोज संसान बन गया और इसकी निकासी भी होती है पर वो कुछ चीजों तक सीमीत है पर जो यहां की दुरलब प्रिजाती है चुकि इंडेंजर्ड है जिनकी कीमत बहुत ज़्यादा है उनका अभी तक कल्टिवेशन प्रॉपर यहां पर शूर भी नहीं हो रहा है यह सब हाई वैल्यू एड़ेड है तो मैं तो समझता हूं कि अभी हमने प्रियास किया गंगी में जड़ी-बूटी लगाने का और वहां पर अपनी जमीन ली एक प्राइवेट एंडेंडर्पेनर की तौर पर और सरकार की जो अनुमतियां थी ओली लेकर के जो केंदर सरकार हूँ भी बड़ी संविदन सील है और आयूस मंत्रालाय का अलग से गठन किया है एक कैविनेड मंत्री भी बनाया है आयूस के छेतर में और तमाम ना किवल उत्तराखन बलकि तमाम ऐसे राज्यों में भी यह आयूर बेद और जड़ी-बूटीों बड़ा छेतर है जो यहां की आर्थिकी को बदल सकता है यहां के जो स्थानी लोग हैं उनके जो आर्थिक स्थिति है ऐसित है उसे बदल सकता है और जो पलायानिस skincare के लिए सबसे बड़ा एक संकट है पलायन तमाम सरकारों के लिए चिंता का विषैयर है और स्orneys मरिक दिष मैं कितना कारगर हो सकता है और इस तरह का काम और किन किन छेत्रों में किया जा सकता है क्या इसकी कुछ जानकारी हमारे दर्स को को दीड़ी जी गंगी का जो प्रेयोग है वह ओड़े 8.000 फिट पर बसा हुआ गाम है सीमान गाम है और 700 लोग होँ रहते हैं और जब मैं पाट नो गंटे पैदल चलके जाना पड़ता है तो मैंने देखा कि गाउं में ताले लगे हुए हैं और वो ऐसे लगता है जैसे आप आदिम यूग में आ गया है वहां पर लाइट नहीं है पीने का पानी नहीं है लोग जरने का पानी लेकर आते हैं उसे पीते हैं चो प्लास्टिक की बोतल हम फेक देते हैं वहां के लिए एक एसेट है क्योंकि उनको एक जगे से पानी ले जाने के लिए उनके पास कोई चीजी नहीं है तो ऐसी जगे पर कुजरत ने नायाब तोफा दिया है हाई वैल्यू वाली जड़ी बूटियोगा तो गंगी की हाइट के जितने भी गाम है, साथ यार्फिट से उचे की वो जो जमीन हमारे पास पड़ी है जो बंजर होती जा रही है, खुछ जंगली जानवर की वज़े से, खुछ याताज़त की वज़े से जब यहाँ पर हाई वैल्यू चीजे पैदा होंगी, तो वहाँ के लोग उस साइद होंगे, वो मुझे पक्का पता है कि अगर कोई किसान अपने घर में एक लाग रुपे की जड़ी पूटी पैदा करेगा तो दिल्ली में जाके ड्राइवरी नहीं करेगा एक और विशे मेरे ध्यान में आ रहा है पिछले दिनों उत्राखंड सरकार ने पतंजली योग पीट के साथ एक M.O.U. साइन किया है और उत्राखंड में लगभग पाच हजार जड़ी बूटीयों को खोजने का एक लक्ष साजा लक्ष तय किया है लेकिन इस M.O.U. के होने के बाद अलग-अलग इस छेतर में जो काम करते हैं उनकी अलग-अलग प्रत्क्रियाएं थी कुछ लोगों का कहना था इस छेतर में काम कर रहे हैं तो इस बात में कितनी सत्य तायर आप देखते हैं मैंने ही समझता है कि सरकार और प्राइवेट कंपणी के अनुबंदन से किसी को कोई परशानी होगी सरकार अगर खुद पैदा करके किसी को देती बात है पर सरकार कोई चीट खुद पैदा नहीं करती है मैं एक मिसाल दोंगा चितरक चितरक हमारे पूरे देरादून के इलाके में जो मेदानी इलाका है यहां पर पहले कुदरती होती थी और फिर यह इसका अंदादून दोहन हुआ तो खतम हो गई हमने कुछ साल पहले यहां राइपूर ब्लॉक में एक एक्सप्रेमिंट किया जमीन किराय पे लिए और जो जन्वन हस्पतियां उस इलाके में हो रही थी उनको उस नरस्री में लगाया तब हमें बड़ी मुश्कित से दो पौदे चित्रक के वहां से मिले और चित्रक हमने इंट्रोडीउस की आज उसका नतीजा आए जाए कि करीब 30-40 एकड़ में हम चित्रक को लगाने में काम्याब हो है कि वह दो पोदों से आप अगर सरकार से अनुबंद कर भी लें कि सारी चित्रक में लूँगा पर चित्रक है कहां पर तो मेरे को लगता है कि जो मच हाइप हुआ है चड़ी बुटी तो ही नहीं अगर आप जा आपको कुटकी चाहिए पिछले सालम ने करीब 20 किसानों को 200 किसानों को 20-46 में कुटकी लगाने की बात की तो आपको हरानी होगी कि उस कुटकी के पौदे ही नहीं थे यहां पर तो मैंने अनुबंद कर भी लिया कि मैं सारी लूँगा तो अनुबंद हो गया अख़वार में खबर चप गई पर वो कुटकी है किदा लगाने के लिए तो अगर मुझे अभी आज 10 कुटल कुटकी चाहिए तो मेरे को नहीं लगता कि राजज्य सरकार के पास है अनुबंद हो मैं भी कर लूँगा तो कई बार कुछ चीजे होती हैं कुछ अनुबंद होते हैं उनकी मैंने समझता हूं कि प्राइवेट कंपणी भी आएं पर वो जड़ी बुटी पहले लगवाएं किसान कहां से लाएगा और सरकार किसानों को लगाने के लिए बीज़ और पौदे दे और थोड़े से नियमों का सरली करन करें तो जड़ी बुटी का होगा तो प्राइवेट अनुबंदन से मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई परशानी हो ली क्योंकि सरकार किसी से ले के नहीं दे लिए अब किहों का समर्थन मूले होता है उसमें किसान के ओपर कोई बात देता थोड़ी कि वो सरकार कोई बेचे किसी को भी बेच सकता है और उसके लिए बाजार की जो उपलबदता की बात करें तो बाजार कितना उपलबद है अभी हमने जो कूट और कूटकी लगाई है मेरे पास ये जानकारी मिली है हमने जो टेस्स कराया है कि गंगी छेत्रे में जो कूट और कूटकी है वो दुनिया की सर्वशेष्ट क्वालिटी की है और कूट का जो बजार आज मेरे पास मौजूद है वो डेर्ड सो टन का मौजूद है पर मेरे पास तो पंद्रे किलो भी नहीं है अगर मैं लेने जाता हूँ तो मुश्किल से पांच कुंटल दस कुंटल की बात होती है तो दुनिया में 120 मिलियन डॉलर का जैने 80 बिलियन डॉलर का करीब जड़ी पूटी का मार्केट है हमारे हिंदुस्तान की कुल 3% ही उसमें युगतान है और कोरिया छोटा-सा मुल्ग है वो पैड़ा कर रहा है तो हम लोगों ने इसकी कॉपरिटी बनना है हम लोगों को कॉपरिटी बनाके उसकी बजार की वरुष्टा करके बंदार अरकन के अब गाउं में जो आदमी पैदा कर रहा है पाड़ पर उसके पास रहने के लिए चोटा सा मकान है, उसने जड़ी पूटी पैदा कर ली तो रखेगा कहां पर, तो जो कॉपरेटिव्स हों, वो चोटी-चोटी स्टोर बने, तो पूरा स्टिजर लेंड है, पाड़ी पर रहता है, पर उन्होंने दूद को कैसे करा है, कि छोटी-चो ठीकर है, बाजार है, लेकिन उत्पाद नहीं है, और सरकार के लिए सबसे बड़ी चुनोती यही है, कि उत्पाद होता है, लेकिन बाजार नहीं होता है, और प्राया ही इसका लाब बिचोलिया उठाते हैं, तो यहां बाजार है, लेकिन उत्पाद नहीं है, तो सरकार के ये एक बड़ी चुनोती है और साथ हमारे चैनल के माद्यम से ये बात आपकी सरकार तक पहुचे हमारा प्रोग्राम व्यक्तित वाधारित है और आप पदम स्री जैसे एक देश के सबसे बड़े सम्मान से सम्मानित है तो अपने व्यक्तित के बारे में भी कुछ बताए व्य कीस तरह से पड़ाई लिखाई हुई और किस तरह से इस चे में मैं आपके यह वैक्तिगत जिवन तो वैधेगा जीवन एक ही होता व्याध होता है और मरीजों के साथ जडी पूट्ति यों के इसा उसका संब्स होता है तो मेरा व्यक्तिकत जिवन कोई खस नहीं है मैं मेर इशाद रहें कि चार मेरे बच्चे हैं, एक बच्ची मेरी वैद है, और एक बेटी मेरी साइंस राइटर है, एक बेटी ने पीच्डी साइंस में किया है, चौथा बच्चा जो बेटा है, वो मेरे साथ पाट साल से रस ओजदी बनाता है, बिलास पूरू हम शिफ्ट हुए ह आपके बारे में कहा जाता है कि देश की बड़ी सक्सित भी आपके यहां इलाज कराने आती हैं तो थोड़ा सा संचिप्त में इसके बारे में बताए कब तक आपने देश की कौन से ऐसी सक्सित का इलाज किया और जो आपसे बहुत प्रभावित हुए और जिनको बहुत लाग में बunning बना दिया और एक बैद के नहांते मेरा ये फुज नहीं बंदा कि मैं अपनी शक्सित को करूं मैं बिमारियों के लाज करता हूं मैं नहीं किक वह अपने बहुदे बहुत हुकुत है अनुबहुत के बारे में भी बताया, 42 साल का आपका प्रेक्टिस करने का एक बड़ा अनुभव है, आपने परिवार के बारे में भी बताया, तमाम पर जो आपके बच्चे हैं, वो भी सेटल्ड हो गए हैं, तो आप कहे जा सकते के एक सफल विक्तित्त के मालिक हैं आप, इस सफलता का सिरे चंद सब् में देना हो, तो किसे देना चाहेंगे? ईश्वर कृपा, माबाब का सिर्वाद, आप हमारे सो में आए, हमको अपना बहुमूल समय दिया, अपने अन्भो सेयर किये, अपने भविश्य की योजिनाओं के बारे में चर्चा किये, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, धन्य इसके साथ ही ये भी बताया कि सिर्फ सरकार का हिद्दाइद तो नहीं है, किसी संभावना को परड़ाम में बदलना, सरकार के साथ सहभागिता, आम जन की सहभागिता भी उतनी ही आवस्यक है, जितने की सरकार के प्रयास, तो मैं समझता हूँ इनका जो ये संदेश है, ये सब्ताय मिलेंगे, हम ऐसी ही किसी अनिसक्सियत के साथ, तब तक आप देखते रहिए साथ में प्लस